नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मेरा नाम Adittee है and welcome back to the Circle of Life Tarot. आज जो हम पिकअप पाइल करेंगे वो नो contact के ऊपर है। अ, ये जानने की कोशिश करेंगे कि आप लोगों का जो ब्रेकअप हुआ है या जो नो contact हुआ है उसका जो असली कारण क्या है। राइट नाउ जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं उनके लाइफ में क्या हो रहा है, अ, आपके लिए क्या फील करते हैं, उनके आपके लिए इंटेंशंस क्या है, ब्लॉकेजेस क्या है, एडवाइस क्या है और आउटकम क्या है। तो तीन पाइल होंगे, pile number one, pile number two and pile number three. जिनके बारे में आप सोच रहे हैं उनका ध्यान करें। पाइल नंबर वन, टू या थ्री चूज़ करें and I will see in your reading. Thank you so much. नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मेरा नाम Adittee है and welcome back to the Circle of Life Tarot. आज जो हम पिकअप पाइल करेंगे वो नो contact के ऊपर है। ये जानने की कोशिश करेंगे कि जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं उन्होंने ब्रेकअप क्यों किया, ब्रेकअप का कारण क्या था, आपके लिए क्या सोचते हैं, आपके रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचते हैं, ब्लॉकेजेस, एडवाइस, आउटकम सब देखने की कोशिश करेंगे। वेरी क्विकली जो है मैं जो मेरा रीडिंग एरिया है उसको क्लीन करती हूँ, जो कार्ड्स यूज़ करेंगे उसको क्लीन करती हूँ और अगर कोई नेगेटिव एनर्जीज हम सब में हैं वो जो है रिलीज़ करने की कोशिश हम करेंगे। All right, this is for pile number one. All right, please give accurate readings which resonate with pile number one. Thank you. ठीक है, this is for pile number one जिन्होंने ये चूज किया था। वेरी क्विकली हम अब देखने की कोशिश करेंगे आप लोगों का जो रिलेशनशिप है वो ब्रेकअप क्यों हुआ, what was the reason of the breakup. Archangel Michael, my guardian angels and the universe, Holy Spirit and the divine, please give us exact messages which are in the highest good for pile number one. Why did the breakup happen? Thank you. All right. All right, very interesting. Uh, यहाँ पे बहुत क्लियरली दिख रहा है कि uh, शायद आपका जो ब्रेकअप है या एक दूसरे से जो आपने बात करना बंद कर दिया था वो अगस्त के महीने में शायद हुआ था। um, जो ट्रबल है या जो भी रिलेशनशिप में प्रॉब्लम थी वो शायद अगस्त के महीने से स्टार्ट हुई थी। आप दोनों एक दूसरे के लिए विश फुलफिलमेंट थे। आपको या आपके पार्टनर को ऐसा लगा होगा कि जब आप उनके लाइफ में मिले तो एक आपकी बहुत इच्छा थी जो आपको मिली, सिंसियर मैनिफेस्टेशन था जो शायद आप लोगों का हुआ। फ्राइंग पैन है यहाँ पे, trouble and accusation. I think आपके रिलेशनशिप में या तो आप uh, का ट्रस्ट का इशू था, एक दूसरे को आपने ब्लेम किया, you know, या बाहरी दूसरे लोगों ने शायद आपके रिलेशनशिप में ट्रबल कॉज की, लेकिन ऐसा लग रहा है फ्राइंग पैन का यहाँ पे कार्ड है, ऐसा दिखता है कि जब ये रिलेशनशिप में आप थे और जब चीज़ें सही नहीं चल रही थी तो लिटरली ऐसे लग रहा था कि you know you are put in a frying pan. Accusations हैं यहाँ पे, uh, बहुत एक दूसरे को, एक्यूजेशन को हिंदी में क्या कहते हैं, uh, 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 मैंने जो चीज़ें नहीं है वो चीज़ें भी आरोप लगाना, तो I think एक दूसरे पे गल, गलत आरोप लगाया गया था, इसके कारण जो है रिलेशनशिप में प्रॉब्लम हुई थी। आपके जो इंसान है काफ़ी हार्ड वर्किंग इंसान है, बहुत गोल ओरिएंटेड है, काम पे मेहनत करते हैं, बिजनेस पे फोकस कर रहे हैं, अपनी स्टेबिलिटी पे फोकस कर रहे हैं, और शायद उसके कारण जो है आपके रिलेशनशिप में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। एंड बूट है यहाँ पे, increase your efforts if you want to achieve your goal. तो मैसेज भी आपको ये मिला है यहाँ पे कि अगर आप ये रिलेशनशिप को uh, कायम रखना चाहते हैं या अगर ये रिलेशनशिप में रिकन्सिलिएशन होता है तो आपको काफ़ी एफर्ट्स डालने पड़ेंगे, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ अंडरस्टैंडिंग करना होगा। ऑल राइट, एग्जैक्ट रीज़न क्या था, लेट्स अगेन फाइंड आउट कि ब्रेकअप में क्या रीज़न था। नहीं, ब्रेकअप में क्या रीज़न तो हमने देखा। लेट्स क्विकली फाइंड आउट जिनके बारे में आप सोच रहे हैं उनके लाइफ में अब क्या हो रहा है, what is happening in your person's life right now. Sudden wealth, main female, education, gift and imprisonment. All right, ये उन राइट now जिनके बारे में आप सोच रहे हैं, ये इंसान जो है या तो ये ऑलरेडी शादीशुदा हैं या इनकी कहीं शादी की बात चल रही है, या ये इंसान जो है डिवोर्स के थ्रू जा रहा है और डिवोर्स के थ्रू जो है सडन वेल्थ है यहाँ पे एंड इम्प्रिजनमेंट है यहाँ पे एंड गिफ्ट है यहाँ पे। तो शायद ये उन लोगों के लिए रेजोनेट हो सकता है जहाँ पे एक पार्टनर की ज़बरदस्ती कहीं पे शादी कर कर दी जा रही है, पैसे का लालच देके या स्टेटस को देख के जो है फैमिली वाले या खुद ये इंसान जो है किसी और की तरफ जा रहे हैं। फीमेल एनर्जी यहाँ पे काफ़ी स्ट्रांग है जो शायद बहुत पैसे वाली है या जिसके कारण ये प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। जुडिकेशन है यहाँ पे, तो आई थिंक लीगल कुछ ना कुछ इश्यूज हैं जो आप लोगों को बनने में या यूनियन में आने में रोक रहे हैं। राइट now ये इंसान के लाइफ में काफ़ी कुछ चीज़ें चल रही हैं जहाँ पे फाइनेंसेस को लेके, पैसों को लेके इनको जकड़ा जा रहा है या इनको लालच दी जा रही है। ऐसी कोई इंसान है या तो इनकी मदर हो सकती है या कोई और औरत हो सकती है इनके आप दोनों के बीच में जो आ, थोड़ा सा मुश्किल क्रिएट कर रही है। दो ऑप्शंस या दो चॉइसेस हो सकते हैं जो आगे हम रीडिंग में देखेंगे। या तो इनको बहुत सारा पैसा डिवोर्स के थ्रू जाएंगे तो बहुत सारा पैसा मिलेगा, इसीलिए वेट कर रहे हैं, या आ, शायद इनको डिवोर्स करना पड़ेगा आपके पास आने के लिए। शायद इनके घर वालों को, फैमिली वालों को आपके बारे में पता चल गया है, थर्ड पार्टी सिचुएशन है और डिवोर्स की बात चल रही है जिसमें शायद ये इंसान काफ़ी पैसा खो सकते हैं, इसीलिए जो है ये इन्होंने आपके साथ नो contact किया है। All right, very quickly let's ask from the tarot, ये इंसान जो है आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। What is pile number one thinking about you and your relationship? Okay, आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, आपके बारे में फीलिंग्स क्या हैं, आपके रिलेशनशिप के बारे में क्या सोच रहे हैं। ऑल राइट, ये इंसान जो है आपसे उम्र में छोटे हो सकते हैं या आप लोगों के बीच में आ, बच्चे हो सकते हैं। All right, pile number one, cards इतने मुझे पॉजिटिव नहीं दिख रहे हैं। What is this person thinking about you? प्यार का ऑफ़र आपकी तरफ डेफिनेटली देना चाहते हैं। साइंस यहाँ पे मुझे जो है अर्थ साइन है, फायर साइन है और एयर साइन है। यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, काफ़ी इमेच्योर एनर्जी है यहाँ पे। जैसे मैंने कहा ये इंसान आपसे एज में, sorry page of cups, age में छोटा हो सकता है, आपसे माफ़ी मांगना चाहता है, आपको एक मैसेज देना चाहता है, लेकिन जो है नहीं आएंगे। ये इंसान को डेफिनेटली गिल्टी फील हो रहा है जिस ढंग से इन्होंने आपके साथ बिहेव किया है। सॉरी कहना चाहते हैं लेकिन इनको हिम्मत नहीं हो रही है सॉरी बोलने की। आपको टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, जो इनकी लाइफ सिचुएशन है उसको इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है। कुछ ना कुछ आपके रिलेशनशिप में ऐसा हो रहा था जो शायद सोसाइटी नहीं मान रही है या आपके पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं और उन्होंने जो है इसको एक्सेप्ट कर लिया है। आपके बारे में क्या फील करते हैं? प्रैक्टिकल डिसीजन लिया है ये इंसान ने। ये इंसान ने प्रैक्टिकली डिसाइड किया है कि ये जो है आपको और इनकी जो दूसरी लाइफ है, ये इंसान जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, इन, इनकी डबल लाइफ थी जब ये आपके साथ रिलेशनशिप में थे और ये डबल लाइफ जो है वो नहीं जी पा रहे हैं। लोगों को पता लग गया है, लोगों ने इन पे आरोप लगाए हैं, मे बी इन, इनको गिल्ट खा रहा है और इसके कारण जो है वो ये रिलेशनशिप को आगे नहीं लेके जा रहे हैं और उनको जो है काफ़ी मिस करते हैं आपको। आप से दूर होके बहुत लॉस फील होता है उनको, दिल टूटा है उनका। शायद you know आप दोनों इकट्ठा ऑफिस में काम कर रहे थे, शायद इनका जॉब भी इनको छोड़ना पड़ा, ऐसा कुछ हुआ है जिनके कारण this person is feeling left out in the cold. Financial hardships भी ये इंसान को काफ़ी थी, फाइनेंशियल प्रॉब्लम था, अनएम्प्लॉयमेंट थी और I think इसके कारण उन्होंने जिस नए इंसान के साथ ये इन्वॉल्व है, दिख रहा है कि या तो पास्ट में किसी के साथ इन्वॉल्व थे या जब आपके साथ रिलेशनशिप में थे तभी भी ये इंसान किसी के साथ इन्वॉल्व थे और I think financial hardships के कारण, पैसों के कारण जो है ये जो है कहीं और चले गए हैं और बहुत प्रैक्टिकल डिसीजन लिया है उन्होंने इमोशंस को साइड में रख के कि आपके साथ नहीं बढ़ेंगे। रिलेशनशिप के बारे में ये क्या सोचते हैं? This person is very attracted to you, physical attraction काफ़ी है, एक पैशनेट नया स्टार्ट जो है वो आपकी तरफ लेना चाहते हैं, रिलेशनशिप पे काम करना चाहते हैं, आपको माफ़ी मांगना चाहते हैं, लेकिन राइट नाउ जो है उन्होंने uh, आपसे अलग होना या आपसे फ्री होने का डिसीजन लिया है बिकॉज ऐसे करने से शायद इनको फाइनेंशियल स्टेबिलिटी मिल सकती है और इनकी लाइफ जो है वो बेटर हो सकती है। Very quickly let's see romance angel से some more about pile number one's no contact situation. Engagement है, वेडिंग है and getting to know each other है। आई थिंक ये इंसान जो है, लेट्स सी आगे रीडिंग में क्या होता है। एंगेजमेंट है, वेडिंग है and getting to know each other है, तो ये आपके साथ एंगेजमेंट करेंगे या ऑलरेडी शादीशुदा हैं, we will find out by tarot. All right, let's very quickly find out uh, what are their intentions towards you and what are their actions towards you. आपके तरफ इनके इरादे क्या हैं और आपकी तरफ नियर फ्यूचर में अगले एक महीने में ये आपकी तरफ क्या स्टेप्स लेंगे। What are pile number one's intentions towards pile number one and their actions. ये इंसान जो है राइट नाउ, ये इंसान जो है uh, आपके साथ आई थिंक यू नो आप लोगों के साथ ईगो प्रॉब्लम था, झगड़ा था, तू तो मैं मैं थी, एक्सपेक्टेशंस आप दोनों के मैच नहीं हो रहे थे, जो दोहरी ज़िंदगी ये जी रहे थे आई थिंक ये आपको एक्सेप्टेड नहीं था। आप इनसे कमिटमेंट चाहते थे और आई थिंक उसके कारण बहुत झगड़ा आप लोगों में हुआ। एक दूसरे के लिए शायद आप लोग रिस्पेक्ट भी खो चुके हैं। Again let me tell you, energies can be exchange और ये सबके साथ रेजोनेट नहीं होगा। अगर आपके साथ रेजोनेट नहीं होता है तो पाइल नंबर टू या थ्री देखें, बहुत स्पेसिफिक लोगों के लिए ये रेजोनेट होगा।
पेज ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है एंड डेविल की एनर्जी है। You could be dealing with a Capricorn. ये इंसान जो है इंटेंशंस उनके आपकी तरफ यही है कि ये जो ईगो बैटल है, ये जो झगड़ा है, ये जो मिसअंडरस्टैंडिंग है आप लोगों के बीच में, ये वो ख़त्म करना चाहते हैं, आपकी तरफ आना चाहते हैं, आपकी तरफ फिर से रिस्क लेना चाहते हैं, uh, आपको मे बी you know एक मैसेज देना चाहते हैं। आपसे काफ़ी एडिक्टेड हैं, आप uh, से काफ़ी टाइट फील करते हैं। मे बी आप दोनों की एंगेजमेंट हो चुकी है, शादी की बात चल रही थी, लेकिन इनके पास के बारे में आपको कुछ पता लग गया, इसीलिए ये ब्रेकअप हो गया है। लेकिन this person is very attack, attracted to you, attach to you. Physical attraction काफ़ी हो सकता है। uh, ऐसा भी लगता है कि ये इंसान जो है आपको कंट्रोल करना चाहते हैं, आपको बांध के रखना चाहते हैं, चाहते हैं कि चीज़ें जो है उनके ढंग से हो और आप जो है जैसा वो कहते हैं वैसे चीज़ों को एक्सेप्ट करें। फ्यूचर में क्या होगा, तो फ्यूचर में जो है कार्ड्स मुझे काफ़ी पॉजिटिव दिख रहे हैं। What are their actions towards you in the next one month. ये इंसान जो है आपके, आपकी तरफ प्यार का प्रपोजल लेके आएगा। अगेन जो है कमिटमेंट नहीं देगा, शादी की बात नहीं करेगा, लेकिन डेफिनेटली एक रोमांटिक प्यार का प्रपोजल आपकी तरफ लेके आएगा। You could be dealing with a Leo as well. काफ़ी हिम्मत दिखाएंगे अगर लोगों के साथ झगड़ना है, फैमिली को छोड़ना है, एग्जिस्टिंग सिचुएशन से बाहर निकल के शायद ये आपकी तरफ ज़रूर आएंगे। और किंग ऑफ कप्स की एनर्जी है, actually from the knight of cups जो है किंग ऑफ कप्स की एनर्जी में आएंगे, तो मे बी कमिटमेंट भी दे सकते हैं। अगर हिम्मत दिखाएंगे तो शायद आपसे शादी भी करेंगे। नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी से किंग ऑफ कप्स की एनर्जी में जाएंगे। वाटर एनर्जी काफ़ी मुझे यहाँ पे दिख रही है। This person uh, could be a Cancer, Scorpio or Pisces. All right, let's see आप दोनों के रिलेशनशिप में यूनियन में आने के लिए जो है ब्लॉक्स क्या है। All right, what are the blocks in the relationship? What do we need to know about the blocks in the relationship? This person really likes you. ये person जो है एडिक्टेड है आपकी तरफ, आपके बारे में रात दिन सोचता है, ज़रूर आपकी तरफ आना चाहता है, लेकिन इनकी सिचुएशन बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, बहुत ऐसी चीज़ें हो रही हैं इनके लाइफ में राइट now जहाँ से उनको बहुत हिम्मत दिखा के आपकी तरफ आना होगा और मुझे लगता है कि ये इंसान आपकी तरफ आएंगे। ब्लॉक्स क्या हैं आपके रिलेशनशिप में? Very quickly let's see what are the blocks in your relationship right now. Family, creativity, healing the heart chakra and personal boundaries. Uh, very interesting. Blocks में जो है फैमिली uh, है, तो आई थिंक फैमिली इश्यूज जो हैं, जो बहुत बड़ा ब्लॉक है आपकी तरफ से, आपके पार्टनर की तरफ से, जिसके कारण वो आपकी तरफ नहीं आ सकते। क्रिएटिविटी है यहाँ पे, imagination, expression, originality and passion.
ये रिलेशनशिप को आगे कैसे लेके जाना है, पॉजिटिवली कोई सॉल्यूशंस फाइंड आउट कर सकते हैं क्या, uh, किसी के साथ बात कैसे करना है, यू नो वहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है। आई थिंक आप लोगों का ईगो इतना ज़्यादा है कि आप झट से जो है एक दूसरे को मिसअंडरस्टैंड करते हैं। You are very quick to जज, very quick to jump to conclusions, आप और आपके पार्टनर, और उसके कारण जो है ये रिलेशनशिप को आप पॉजिटिवली कैसे आगे लेके जा सकते हैं वो शायद आप लोगों को नहीं समझ में आ रहा है। थ्रोट चक्रा का ये कार्ड है, तो कम्युनिकेशन जो है और इफ़ेक्टिवली और क्रिएटिवली एक दूसरे से कम्युनिकेट जो करना है वो शायद आप दोनों में ब्लॉकेजेस हैं, या मे बी आपके फैमिली वालों को पॉजिटिवली कैसे कम्युनिकेट करना है वो आप लोगों को नहीं जम रहा है। हार्ट चक्रा का यहाँ पे डेफिनेटली एक ब्लॉक है। You need to heal your heart chakra. This is all about equal exchange of emotions. या तो आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड है, आपका या आपके पार्टनर का हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड है, उसको जो है आपको ओपन करना है, हील करना है, ताकि जो है आप बहुत पॉजिटिवली अपने जो फीलिंग्स हैं उनको एक्सचेंज कर सकते हैं, फीलिंग्स को रिसीव कर सकते हैं। हार्ट चक्रा हीलिंग के लिए क्रिस्टल थेरेपी हो सकती है, मेडिटेशन हो सकता है, उसके you know you can get to know more about it and definitely heal your heart chakra. And again personal boundaries यहाँ पे है, you know this is all about the solar plexus chakra का यहाँ पे मुझे दिख रहा है, assertiveness, empowerment and authenticity. I think या तो कोडिपेंडेंसी है, या तो you know आप एक दूसरे को फ्रीडम नहीं दे रहे थे, बहुत ज़्यादा एक दूसरे के लाइफ में इंटरफेयर कर रहे थे, उसके कारण जो है प्रॉब्लम आ रहा था। तो डिवाइन आपको ये क्या, या आप दोनों के एक्शंस जो हैं थोड़े इमेच्योर हो सकते हैं, कुछ आपके बिना सोचे समझे आप लोगों ने कुछ एक्शंस किए होंगे जिसके कारण आप लोगों के रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आया है। तो आई थिंक चक्रा हीलिंग या बैलेंसिंग ऑफ द चक्रा का थोड़ा सा यहाँ पे आपको फोकस करना है। पर्सनल बाउंड्रीज पे आप फोकस करें, हेल्दी बाउंड्रीज सेट करें जिससे जो है रिलेशनशिप पॉजिटिवली आगे जा सकता है। Very quickly let's find out आपके लिए आउटकम क्या होगा, what is going to be the final outcome of the no contact. ये इंसान जो है क्या ये आपकी तरफ आएगा या नहीं? Will pile number one person connect with pile number one? What is the future outcome of the relationship? Okay. Pile number one, I am sorry, लेकिन अगले एक महीने में, बिकॉज हमने एक महीने के लिए पूछा था, अगेन uh, एक महीने के लिए क्यों सिर्फ पूछा था, बिकॉज जो टैरो है वो प्रेडिक्शन करता है, लेकिन हमको एडवाइस भी देता है और हमको ये भी दिखाता है कि अगर जो आपकी एग्जिस्टिंग एनर्जी है वही एनर्जी में अगर आप रहोगे तो आपका आउटकम ऐसा आएगा। अगर आप आपके एनर्जीज चेंज करेंगे, अगर आप आपके मिस्टेक से लर्न करेंगे, अगर आप you know शिद्दत से ये इंसान को अपनी लाइफ में चाहते हैं या ये इंसान आपको उनकी लाइफ में चाहता है, तो जो चेंजेस करने हैं शायद वो चेंजेस आप लोग कर सकते हैं। I'm sorry to say, but the future outcome for the next one month is not very positive. Uh, refusing to see है यहाँ पे, आप दोनों जो है एक दूसरे की बाजू नहीं समझना चाहते। रिलेशनशिप में जो प्रॉब्लम्स हैं वो आप दोनों नहीं देखना चाहते हैं। ये रिलेशनशिप को हील करने के लिए, आप दोनों को यूनियन में आने के लिए जो करना चाहिए है, शायद आप दोनों right now you are not ready to do this. Sadness and isolation का कार्ड है यहाँ पे। ये इंसान जो है, you all are both feeling very isolated without each other. Um, ये इंसान जो है you know ऐसा है कि उनकी पूरी दुनिया जो है राइट now उल्टी चल रही है। ऐसे लग रहा है कि you know his life is turned inside out, he is not understanding what to do. Withdraw हो चुके हैं, इनवर्ड जा रहे हैं, इनको समझ नहीं आ रहा है कि ये रिलेशनशिप में कैसे uh, आगे जाएं या कैसे हैंडल करें। मे बी जो भी इन पे आरोप लगे हैं या जो एक्यूजेशंस इन पे हैं या जो चीज़ें इनके लाइफ में हो रही है उसके कारण जो है इनको कम्प्लीटली आइसोलेटेड और लोनली लग रहा है। और मूविंग ऑन का कार्ड है ये, तो I think ये इंसान जो है, this is the eight of cups की एनर्जी। एट ऑफ कप्स की एनर्जी जब आती है तो इसका यही मतलब है कि आपकी और उनकी प्रायोरिटीज़ थोड़ी चेंज हो रही है। राइट now जो आपका एटीट्यूड है दोनों का, या स्पेशली जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, लेटिंग गो का एटीट्यूड है, अबैंडनिंग का एटीट्यूड है। मे बी you know इनको टाइम चाहिए सोचने के लिए कि एग्जैक्टली ये रिलेशनशिप में आगे कैसे जाना है। बहुत क्लियरली दिख रहा है कि थोड़ा सा जो है आप दोनों के बीच में इम्बैलेंसेस हैं, जैसे हमने चक्रा हीलिंग में देखा था। You know you need to work on yourself, you need to work on the relationship. दोनों में ईगो प्रॉब्लम बहुत है, uh, दोनों अपनी ही बात मनवाना चाहते हैं। Uh, I am not saying that you have to do anything that you don't want to do, लेकिन अगर आप ये रिलेशनशिप चाहते हैं तो एक दूसरे को जैसे हैं अगर आप वैसा एक्सेप्ट कर सकते हैं और फिर ये रिलेशनशिप को आगे लेके जा सकते हैं तो ये रिलेशनशिप बढ़ सकता है। All right, very quickly let's see what is the advice for you moving on. ये सिचुएशन में जो है आप लोगों के लिए एडवाइस क्या है? What is the advice for pile number one? What is the advice for pile number one? Uh, I don't see, uh, a reconciliation happening for pile number one in the coming one month because I think healing की ज़रूरत है, uh, खुद पे आप लोगों को काम करने की ज़रूरत है, आपको भी और आपके पार्टनर को भी। What is the advice for pile number one?
Okay okay. Divine आपको कहता है कि आपको आपके पावर में ही रहना है। Don't give in to anybody, जो आपको सही लगता है आपने वही करना है। रिलैक्सेशन की आपको बहुत ज़रूरत है। शायद इसके बारे में सोच सोच के आप थक चुके हैं, बहुत टायर्ड आपको फील हो रहा है। uh, थोड़ा सा जो है आप मैनिफेस्टेशन करें, पॉजिटिव थिंकिंग करें, believe in the magic of the universe. Negative thoughts अगर आपकी हैं तो वो नेगेटिव नेगेटिव थॉट्स को निकालें। एंड अबंडेंस का कार्ड है तो आई थिंक uh, जो भी चल रहा है right now, there is a bright future after that because the abundance card is there for you. Uh, I think manifestation करे, uh, love yourself more, self love में थोड़ा सा आप uh, टाइम एनर्जी दें। I think you know relaxation का कार्ड आया है तो आई थिंक आप जो है कंटिन्यूसली ये इंसान के बारे में सोच रहे हैं, जो गलतियां हुई थी उसके बारे में सोच के आई थिंक आप खुद को हर्ट कर रहे हैं। तो डिवाइन आपको यही कह रहा है कि रिलैक्स करें, take your power back and focus on your abundance, and आपको अबंडेंस ज़रूर मिलेगा। All right, very quickly from the pendulum let's see कि ये रिलेशनशिप में नो uh, contact है तो अगर is it in your highest good अगर आपने ये इंसान को कांटेक्ट किया, uh, ये इंसान तो आपको कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं, तो let's find out from the pendulum कि अगर आपने ये इंसान को कांटेक्ट किया तो ये रिलेशनशिप के लिए अच्छा होगा या नहीं, या should you wait for this person to contact you. So we are going to ask the pendulum, should you make the first move and contact this person? Should pile 1, बहुत क्लियर नो है। जब पेंडुलम गोल घूमता है तो उसका मतलब नो है। So the answer is a no. All right, तो आपको जो है ये इंसान के लिए, ये इंसान के लिए वेट करना है और ये इंसान जब रेडी होगा तभी ये आपके लिए आएगा। This is all I have for pile number 1. As always, please do keep your energies and vibrations high. What you focus on is what you get, and I will see you in your next pile number 2, जिन्होंने ये वाला स्माइली चूज़ किया था।
Hello reading.
लेट्स सी uh, आपका जो नो कॉन्टैक्ट है उसका फ्यूचर क्या होगा। रीडिंग uh, में जाने से पहले लेट मी टेल यू कि ये सबके साथ रेजोनेट नहीं होगा। अगर आपके साथ रेजोनेट नहीं होता है तो pile number 2, sorry pile number 1 या पाइल नंबर 3 देखें। मैसेजेस जो हैं नो कांटेक्ट में काफ़ी स्पेसिफिक मैसेजेस आते हैं और उन लोगों के लिए आते हैं जिनको जो मैसेजेस की ज़रूरत है। Very quickly already pile number 1 की रीडिंग हो चुकी है तो मैं थोड़ा सा जो है कार्ड्स को क्लियर करूँगी और यही विश करूँगी कि अगर जो भी नेगेटिविटी है हम सब में वो रिलीज़ हो, नज़र लगी है तो नज़र निकल जाए, and we should be ready for the next reading which will resonate with all of us. Thank you so much.
Please remove all blocked energies and negativity. All right, thank you. All right, so pile number two, आज जो है हम देखेंगे वेरी क्विकली आपका ब्रेकअप को क्यों हुआ था, आपके पार्टनर के लाइफ में क्या चल रहा है, आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, रिलेशनशिप के बारे में क्या सोच रहे हैं, आगे आपकी तरफ क्या एक्शन लेंगे, फ्यूचर आउटकम क्या होगा, ब्लॉकेजेस क्या हैं और एडवाइस क्या है, सब जो है हम टैरो रीडिंग के थ्रू देखेंगे। जो मैं रीडिंग आप लोगों के लिए करती हूँ वो मैं बहुत रियल रीडिंग करती हूँ, जो एक्चुअली जब मेरे पास क्लाइंट्स आते हैं मेरे लिए अपने लिए रीडिंग करने के लिए, तो जिस ढंग से मैं एक प्राइवेट पर्सनल रीडिंग करती हूँ उसी तरह से जो है मैं बहुत ऑथेंटिक और बहुत रियल रीडिंग्स आपके लिए करती हूँ। इसीलिए टाइम लगता है, लेकिन कार्ड्स जो हैं मैं लाइव ही निकालना पसंद करती हूँ। All right, Archangel Michael, my guardian angels in the universe, Holy Spirit and the divine, please give us exact messages which are in the highest good for pile number 2. What is happening in their relationship right now regarding no contact? All right, let's find out जो है आपका जो है ब्रेकअप क्यों हुआ था। Ring, candle, wealth, chain and boat. काफ़ी लॉट ऑफ मनी जो मुझे यहाँ दिख रहा है कि कुछ ना कुछ जो है आपके रिलेशनशिप में अगर कुछ प्रॉब्लम हुई है तो वो डेफिनेटली मुझे लगता है कि पैसे को लेके हुई होगी, या तो आप लोगों की एंगेजमेंट हो चुकी है, शादी हो चुकी है और उसके बाद जो है आपका रिलेशनशिप टूटा है, या तो आप दोनों जो है किसी के शादी में एंगेजमेंट में मिले थे, लेकिन जो है रिंग यहाँ पे बहुत क्लियरली दिख रही है, तो ब्रेकअप जो है वो कुछ एंगेजमेंट के कारण हो सकता है, या आपके पार्टनर जो है ऑलरेडी किसी के साथ एंगेज्ड हैं, आपको शायद किसी के साथ ज़बरदस्ती एंगेजमेंट करनी पड़ी, बट दिस इज़ एंगेजमेंट का कुछ मुझे रीज़न दिख रहा है। कैंडल है यहाँ पे, I think the reason of the breakup could be that you know शायद आपको लगा कि कोई और आपके लाइफ में बेटर होगा, या आपके पार्टनर को लगा होगा कि कोई और उनके लाइफ में बेटर है और उन्होंने शायद किसी और को चांस देने की ज़रूरत, यू नो ज़रूरत, they felt the need to give somebody else a chance. Wealth का कार्ड है यहाँ पे, तो पैसे को लेके शायद you know आप दोनों में ब्रेकअप हो सकता है। चेन है यहाँ पे, chain of events that will affect your life. मुझे यहाँ पे सोल कनेक्शन दिख रहा है, सोलमेट ट्विन फ्लेम का कनेक्शन दिख रहा है। आप दोनों जो है एक दूसरे से बंधे हुए हैं। ये इंसान जिस ढंग से आपके लाइफ में आया है, कुछ ऐसी चीज़ें घटी होंगी, कुछ घटनाएं हुई होंगी जो अगर आप पीछे सोचते हैं तो आपको रियलाइज़ होगा कि हाँ ऐसा हुआ था, फिर ऐसा हुआ और all this led me to meeting this person. Boat है यहाँ पे।
मनी और property through an inheritance, winning and windfall. तो आई थिंक कहीं ना कहीं पैसा जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। पाइल नंबर वन में भी ये था, तो maybe this is the overall you know collective energy जो है वो दिख रही है यहाँ पे मुझे। या तो पुश्तानी जायदाद है या आपके पेरेंट्स हैं जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, उनके पेरेंट्स जो हैं पैसे को लेके उन्होंने कुछ यू नो ज़बरदस्ती की है, उसके कारण आपके रिलेशनशिप का ब्रेकअप करवाया है। ऑल राइट, uh, आपके इंसान के लाइफ में राइट नाउ क्या चल रहा है post the no contact? What is happening in your person's life right now after the no contact? What is happening in your person's life right now after the no contact? बहुत सारे कार्ड्स आ गए। Community, high honour, court house, despair and message of concern, thief. बहुत क्लियरली यहाँ पे मुझे दिख रहा है स्पेसिफिक मैसेज है। नो contact वाले जो होते हैं काफ़ी स्पेसिफिक मैसेजेस होते हैं, सबसे नहीं रेजोनेट होगा, लेकिन कम्युनिटी यहाँ पे दिख रहा है। कास्ट का प्रॉब्लम हो सकता है, यू नो कोई ज़्यादा अमीर है, कोई कम अमीर है, उसका मुझे यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम दिखता है। घर वालों ने, ताए चाचाओं ने ये रिलेशनशिप को अग्री नहीं किया है। हाई ऑनर का यहाँ पे है, तो I think you know religious factors जो है मुझे दिख रहे हैं कि अपनी घर की इज्जत बचाने के लिए या अपने यू नो लोगों के सामने नाक नहीं कटनी चाहिए, वो टाइप का मुझे यहाँ एनर्जी दिख रही है। शायद आपके इंसान जो है ऑलरेडी मैरिड हैं, थर्ड पार्टी सिचुएशन अगर है तो यू नो डिवोर्स नहीं देना चाहते, सोसाइटी में नाम ख़राब हो जाएगा, divorce is not an option, उसके कारण जो है कुछ प्रॉब्लम हो सकते हैं। आप या आपके पार्टनर जो है लॉ में हो सकते हैं, लॉयर हो सकते हैं, या कुछ ना कुछ ऐसे उनके लाइफ में राइट नाउ चल रहा है जिसका कोर्ट हाउस यहाँ पे मुझे दिख रहा है। तो या तो काम में बहुत मसरूफ़ है या उनकी लाइफ में ऐसा कुछ चल रहा है जिसके कारण घर की इज्जत बचाने के लिए या कुछ करने के लिए उनको कोर्ट कचहरी कचहरी का चक्कर काटना पड़ता है। मैसेज ऑफ कंसर्न है तो डेफिनेटली या तो यू नो यू नो इनका जॉब चले गया है या यू नो डिवोर्स कर रहे हैं, इन पे किसी ने कुछ झूठा आरोप लगा दिया है, मे बी इनकी प्रॉपर्टी कहीं फंस चुकी है, ऐसा कुछ हो रहा है जिसके कारण जो है उनको कोर्ट कचहरी के चक्कर निकालने पड़ते हैं। कम्युनिटी और ख़ानदान की इज्जत बचाने के लिए कुछ ना कुछ ये कर रहे हैं। एंड डिस्पेयर का कार्ड है ये। ये इंसान जो है राइट नाउ बहुत दुखी है, हार चुके हैं। ये जो कोर्ट कचहरी के चक्कर चल रहे हैं, ख़ानदान का नाम बचाना है, इज्जत रखनी है, हाई ऑनर जो है वो बचाने के लिए जो है वो झगड़ रहे हैं और उसके कारण बिल्कुल ये जो इंसान है टूट चुके हैं, मायूस हो गए हैं। रोमांस एंजल से some messages about your relationship very quickly.
What do I need to know about the relationship between pile number 2 and their person? Deception, romantic feelings, chemistry, this could be the one. All right, ये इंसान जो है केमिस्ट्री है एंड रोमांटिक फीलिंग्स है, तो आपके लिए आई थिंक काफ़ी इनके रोमांटिक फीलिंग्स थे, अट्रैक्शन काफ़ी था, uh, लेकिन यहाँ पे एंड मे बी एक दूसरे को एट अ पॉइंट आपको लगता था कि आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं, लेकिन डिसेप्शन का कार्ड है यहाँ पे, तो मुझे ऐसे लगता है कि कोई किस तरह का झूठ है जिसमें आपके पार्टनर जो है फंस चुके हैं और उससे उनमें उससे निकलने में उनको मुश्किल हो रहा है, या ये इंसान ने शायद आपके पैसे के लिए आपकी, अ, you know, अ, सोसाइटी में इज्जत देख के शायद आपकी तरफ आए थे और फिर आई थिंक ये रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम आ गया है, पैसे को लेके प्रॉब्लम है और ये ऐसा रोमांटिक वाला सिंपल नो कांटेक्ट नहीं लग रहा है। यहाँ पे डेफिनेटली कोर्ट कचहरी, अ, लीगल मैटर्स, खानदान का इशू, ऐसे कुछ बड़े प्रॉब्लम्स मुझे डेफिनेटली दिख रहे हैं। तो आई एम श्योर ये सबके साथ रेजोनेट नहीं होगा। वेरी क्विकली लेट्स सी कि ये इंसान जो हैं वो आपके बारे में क्या फील करते हैं, अ, आपके रिलेशनशिप के बारे में राइट नाउ क्या सोच रहे हैं और उनके आपकी तरफ इरादे क्या होंगे। आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, आपके बारे में क्या फील कर रहे हैं एंड आपके लिए इनके इरादे क्या हैं। ओके, अ, आपके बारे में, अ, क्या सोच रहे हैं, तो इनको, अ, शायद you know, a, there could be कि इन्होंने शायद यू नो प्रेगनेंसी की बात हो सकती है, अ, यू नो इन्होंने शायद, अ, आपके यू नो आपके संबंधों के कारण शायद यू नो प्रेगनेंसी शायद हो सकती है यहाँ पे, उसके कारण भी अ-, ऐसा है कि रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है। आप दोनों जो है शायद इकट्ठा काम करते होंगे, लेकिन, अ, यहाँ पे मुझे बहुत क्लियरली दिख रहा है कि कुछ ना कुछ बोझ है उनके दिमाग में, दिल में ये रिलेशनशिप को लेके, या तो, अ, थर्ड पार्टी सिचुएशन है एंड, अ, फेमिनिन एनर्जी जो है थर्ड पार्टी में वो प्रेग्नेंट है या आप प्रेग्नेंट थी, लेकिन कुछ ना कुछ क्लैरिटी उनको मिली है अबाउट अ प्रेगनेंसी, जिसके कारण उनको काफ़ी स्ट्रेस हुआ है, टेंशन हुआ है, बर्डन हुआ है। या दिस कुड ऑल्सो मीन कि फैमिली बिजनेस है या काम है या पैसे को लेके कुछ बर्डन था जिसके बारे में उनको सच्चाई पता लगी है और ये रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आया था। अ, what are they thinking about you, आपके बारे में क्या सोचते हैं? तो जजमेंट की एनर्जी है यहाँ पे, मेजर अरकाना है यहाँ पे, आपके पार्टनर स्कॉर्पियो हो सकते हैं, पेशेंटली वेट कर रहे हैं, अम, उनको लगता है कि जो उन्होंने डिसीजन अभी लिया है वो शायद सही डिसीजन लिया है। अगर you know किसी और को इन्होंने प्रेग्नेंट किया है जो मैस्कुलिन एनर्जी है, तो शायद उनको लगता है कि उनको उनकी तरफ जाना है, उनकी मदद करनी है। या अगर आपको प्रेग्नेंट किया है या आपके साथ कुछ बिजनेस स्टार्ट किया था और वो बिजनेस में कुछ you know problem हो गए थे, तो ये इंसान जो है वो जो करेक्ट चीज़ है वो करना चाहता है। रिलेशनशिप में I think आप लोगों का रिन्यूअल डेफिनेटली होगा, रिकन्सिलिएशन मुझे लगता है आप लोगों का ज़रूर होगा सिरा, लेकिन ये इंसान जो है पेशेंटली वेट कर रहा है, राइट समय का वेट कर रहा है ताकि वो आपकी तरफ आइए। इंसान के इरादे ये हैं कि जो चीज़ें गलत हुई थी, या तो बिज़नेस का कुछ प्रॉब्लम था, जैसे मैंने कहा पैसे का कुछ प्रॉब्लम था, या कुछ प्रेगनेंसी का प्रॉब्लम था, जो भी इन पे you know, जो भी इन पे प्रॉब्लम्स हुए हैं जिनके कारण आपका ब्रेकअप हुआ है, उसको वो पूरी तरह सॉल्व करके, रिजॉल्व करके आपकी तरफ आएंगे, जीत के आपकी तरफ आना चाहते हैं। जब आपकी तरफ आएंगे तो उनको ऐसा महसूस होना चाहिए कि जो जंग है वो जंग को वो जीत के विक्ट्री you know victorious होके वो आपकी तरफ आएंगे। एंड किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। आप जिनके बारे में पूछ रहे हैं फायर साइन हो सकते हैं, Aries, Leo, Sagittarius. King of wands की एनर्जी है, बिजनेसमैन हो सकते हैं ये, बहुत ही जैसे कि बॉर्न लीडर है, एंटरप्रेन्योर है, विजनरी इंडिपेंडेंट पर्सन है, ऐसा इंसान है जिस जो बहुत स्ट्रांग है, सब कुछ लाइफ में कमाना चाहता है और ये इंसान जो है वेट कर रहा है। इनका इरादे या you know आपके रिलेशनशिप के बारे में यही सोच रहे हैं कि this person is going to wait, जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो प्रॉब्लम्स को ख़त्म होके जीत के ही आपकी तरफ आएंगे। रिलेशनशिप में कि वो क्या चाहते हैं, चाहते हैं कि जो भी आ, आप दोनों में जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग थी, जो भी डिसेप्शन था, जो भी झूठ था, जो भी कम्युनिकेशन गैप था, जो भी ईगो बैटल्स थे, उसको ख़त्म करके आपके साथ एंजॉय करना चाहते हैं। ये थर्ड पार्टी का भी कार्ड है, तो मे बी आपकी तरफ आएंगे और चाहेंगे कि आप you know still continue to be in a third party. Plan कर रहे हैं आपकी तरफ आने के लिए कि आपकी तरफ कैसे आए। वॉन्ड्स की जो टू ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, it is a very positive energy. Progress का कार्ड है, प्लानिंग का कार्ड है, फ्यूचर का ये प्लान कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि आपकी तरफ कैसे आए ताकि आपके साथ वो एक पॉजिटिव लाइफ और you know so that they can have a life which you all can enjoy together. So I am thinking ki this is a very positive card. Let's very quickly see कि uh, उनके एक्शंस आपकी तरफ यही है कि वो प्लानिंग करेंगे और स्लोली बट श्योरली आपकी तरफ वो ज़रूर आएंगे। All right, very quickly let's see what are the blockages in the relationship. आप लोगों के रिलेशनशिप में ब्लॉकेजेस क्या हैं? What are the blockages in the relationship for pile number two? आप लोगों को इकट्ठा आने के लिए ब्लॉकेजेस क्या हैं? What are the blockages?
Responsibility, self esteem, sexuality and heart chakra. All right, uh, ये इंसान जो है, रिस्पॉन्सिबिलिटी इज़ अ ब्लॉकेज, में भी फैमिली का बहुत बड़ा बिजनेस है, थर्ड पार्टी सिचुएशन है, कार्मिक पार्टनर के साथ है, मे बी उन, यू नो प्रेगनेंसी कुछ है, बिजनेस का कुछ प्रॉब्लम है, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिसके कारण ये इंसान आपकी तरफ नहीं आ सकते। सेल्फ एस्टीम है यहाँ पे, आई थिंक फाइनेंशियली अगर कुछ प्रॉब्लम है या यू नो इन्होंने कुछ ऐसी हरकत की है जहाँ पे डिसेप्शन मुझे दिख रहा है, तो ये इंसान को शायद लगता है कि this person is not good enough for you. कुछ चीज़ें इन्होंने ऐसे की है जिसके कारण इनका self confidence, self worth, self pride जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। इसके कारण रिलेशनशिप में ब्लॉकेजेस हो सकती हैं। ये उनकी एनर्जी हो सकती है या आपकी एनर्जी। सेक्सुअलिटी का कार्ड है यहाँ पे, ओपननेस है, शेयरिंग है, ऑनर है। तो आई थिंक ऐसा कुछ आप लोगों के रिलेशनशिप में हुआ है, यू नो, जहाँ पे uh, जिस इंसान के साथ इन्होंने संबंध बनाए हैं उनकी तरफ उनको कुछ करना होगा, ऑनर करते हैं उनका रिलेशनशिप। तो मुझे बार-बार यही लग रहा है कि शायद प्रेगनेंसी है और उसको इनको ऑनर करना है। हार्ट चक्रा का कार्ड है which is come in the blockages. इसका मतलब है कि आपका हार्ट चक्रा जो है वो क्लोज्ड है, इमोशंस आप एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, दूसरे की सही फीलिंग्स आप नहीं समझ पा रहे हैं। तो हार्ट चक्रा पे वर्क करें, हार्ट चक्रा को बैलेंस करें, ओपन करें। You can do that with crystal therapy और meditation as well. All right, very quickly let's find out ये जो इंसान है इनका आउटकम uh, क्या होगा, आप दोनों के रिलेशनशिप का आउटकम क्या होगा। What will be the outcome of the relationship for pile number two? Reconciliation होगा या नहीं होगा? What will be the outcome for pile number two? Reconciliation होगा या नहीं? All right, pile number one आप लोगों का जो है सोलमेट ट्विन फ्लेम कनेक्शन दिख रहा है, जो मैंने स्टार्ट में ही कहा था। सोलमेट ट्विन फ्लेम का कार्ड यहाँ पे आया है, विश फुलफिलमेंट का कार्ड है यहाँ पे, नाइन ऑफ कप्स का card, and we have the hangman. तो I think in the next one month reconciliation नहीं होगा, लेकिन ये इंसान जो है, you are this person's wish fulfilment, give it some time. एक महीना डेढ़ महीने में ये इंसान आपकी तरफ आएगा। ये इंसान जो है जैसे मैंने कहा पेशेंटली वेट कर रहे हैं, जो चीज़ें इनको सही करनी है वो सही करके आपकी तरफ आएँगे। प्लीज़ स्टे पॉजिटिव। अगर इमीडिएट रिजल्ट्स भी आपको नहीं दिख रहे हैं तो भी मुझे लगता है कि, अ, थोड़े टाइम के बाद ये ज़रूर आएँगे। In the meanwhile maybe you can focus on yourself, Focus on self love, focus on healing your heart chakra and you know, uh, manifestation करें, हाई वाइब्रेशन में आप रहें ताकि ये इंसान आपकी तरफ आए। अगर ये आपके साथ रेजोनेट होता है, अगर आप advice more you know you need advice on how to go ahead with this ताकि आप लोगों का यूनियन हो, तो please go ahead and contact a tarot reader for a reading. Cards बहुत पॉजिटिव है, इमीडिएट रिजल्ट नहीं आएगा लेकिन ब्रेकअप नहीं होगा। ये इंसान जो है अपना जो भी ड्यूटीज़ हैं वो पूरी करके आपकी तरफ आएंगे। What is the advice? I want to close this reading off with the cards to find out what is the advice for pile number 2 in this situation. आपके लिए पाइल नंबर 2 एडवाइस क्या है for this situation? New beginnings, inner peace, focus and leadership. All right, आपके रिलेशनशिप में नई शुरुआत ज़रूर होगी। आपको जो है राइट नाउ आपके इनर पीस पे फोकस करना है। You have to look after yourself. आपकी शांति, आपका health, you know you have to focus on that. खुद को हील करें, शांत रहें, बिकॉज नई शुरुआत जो है वो डेफिनेटली आपके लाइफ में होगी। All right, to close this reading let's ask very quickly, no contact है तो मैं पेंडुलम से पूछना चाहती हूँ कि ये इंसान आपकी तरफ नहीं आ रहे हैं, सेल्फ एस्टीम का कुछ प्रॉब्लम दिख रहा है, डिसेप्शन का प्रॉब्लम है। अगर आप ये इंसान को कांटेक्ट करते हैं तो ये रिलेशनशिप के लिए अच्छा होगा या नहीं? हम पूछेंगे कि should you take the first step and should you go and contact your person. Please give us exact messages for file number for pile number 2. Will it be in the highest good for them if they make the first move and try and connect with the person? क्या आपको ये इंसान को मैसेज करना चाहिए या उनके मैसेज का वेट करना चाहिए? आंसर इज़ नो. आपको उनके मैसेज का ही वेट करना है। आप पेशेंटली रुकें, यू नो इनर पीस पे वर्क करें, अपने हार्ट चक्रा पे वर्क करें। Wait for this person to come to you. ये इंसान आप, आप उनके जो भी प्रॉब्लम्स हैं, इश्यूज हैं, उनको रिजॉल्व करके आपकी तरफ आएंगे। As always, this is all I have. Please do keep your energies and vibrations high. What you focus on is what you get, and I will see you in your next reading. Hello, pile number 3.
Thank
नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। Welcome to the Circle of Life Tarot. Very quickly देखते हैं पाइल नंबर 3 के लिए आपका जो नो कॉन्टैक्ट है उसका फ्यूचर क्या होगा, रिकन्सिलिएशन होगा या नहीं, ब्रेकअप क्यों हुआ था, आपके पार्टनर के लाइफ में अब फ़िलहाल क्या चल रहा है, um, उनकी आपकी तरफ एक्शन क्या होगी, सब हम देखने की कोशिश करेंगे। पाइल नंबर 1 और 2 की रीडिंग हो चुकी है। कार्ड्स को मैं सब ब्लॉक्ड एनर्जी से क्लियर करती हूँ ताकि हमारी रीडिंग्स जो हैं वो एक्यूरेट हो। जो भी ब्लॉक्ड एनर्जीज़ हैं, नेगेटिव एनर्जीज हैं, आप में मुझ में कुछ नज़र लगी है, ब्लॉक्ड फीलिंग्स हैं, एनर्जीज़ हैं, उन सबको हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे।
मुझे किसी ने पूछा है कि you know Adittee आप ये क्यों करते हैं, तो मेरी बेसिकली, अ, मेरे channel पे मेरी, मेरा एम यही है कि जो readings मैं आपके लिए करती हूँ वो बहुत रियल ऑथेंटिक readings हो। जिस ढंग से मैं मेरे, अ, क्लाइंट्स के लिए रीडिंग करती हूँ, मैं चाहती हूँ कि आप लोगों के लिए भी मैं एग्जैक्टली वैसा रीडिंग करूँ। ऑफ कोर्स ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए रेजोनेट नहीं होगा, बट कोई ना कोई डेफिनेटली है जिनको ये मैसेजेस सुनने की ज़रूरत है। अ, तो जैसे मैं मेरे पर्सनल प्राइवेट readings करती हूँ वैसे ही मैं readings करने की कोशिश करती हूँ, वैसे ही कैमरा पे लाइव, अ, कार्ड्स निकालती हूँ और वैसे ही क्वेश्चंस मैं पूछती हूँ जो मैं मेरे, अ, क्लाइंट्स के लिए पूछती हूँ। All right, Archangel Michael, my guardian angels and the universe, Holy Spirit and the divine, please give us exact messages which are in the highest good for pile number 3. What is going to, what is going to be the outcome of the no contact situation? All right, तो पहले जो है हम देखेंगे वेरी क्विकली कि आपका जो है वो ब्रेकअप क्यों हुआ था। What was the reason for pile number three's breakup? अगर ये आपके साथ रेजोनेट नहीं होता है तो पाइल नंबर 2 या पाइल नंबर 3 देखें। अ, सबकी एनर्जीज जो हैं हम एक रीडिंग में नहीं पिकअप कर सकते हैं, तो जिनको सबसे ज़्यादा ये एनर्जी सुनने की, ये मैसेजेस सुनने की ज़रूरत है, उनके लिए ये मैसेज है। ऑल राइट, आपका ब्रेकअप क्यों हुआ था? Why did this breakup happen? All right, spear का कार्ड है यहाँ पे, heartache over what you no longer have. Uh, third party situation दिख रहा है, थर्ड पार्टी कुछ भी हो सकता है, दिल आपका टूटा है, uh, बिना कोई कारण दिए या बहुत, uh, ऐसा कुछ कारण आपको दिया था ये ब्रेकअप के कारण जिसके कारण आपको लगा कि ये सही नहीं है और आपका दिल टूटा था। अ, अम, I think, uh, या तो जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं उनके लाइफ में ऐसा कुछ प्रॉब्लम था कि उनको जो है किसी का ध्यान रखना है, किसी का केयर करना है, कुछ और इनके लाइफ में रिस्पॉन्सिबिलिटी थी जिसकी तरफ वो गए और ये ब्रेकअप हुआ। अप्रैल का कार्ड है यहाँ पे, तो शायद आप इन इंसान से अप्रैल में मिले थे, अप्रैल में शायद आपका ब्रेकअप हुआ था। Maybe, uh, April seems to be important for you, उनका बर्थडे हो सकता है, आपका बर्थडे हो सकता है। April is very important here. Um, needle and thread, a sincere wish will be granted. I think जो आप चाहते हैं वो, uh, आपको मिल सकता है। लेकिन अगर हम पूछते हैं कि आपका ब्रेकअप क्यों हुआ था, तो शायद ये इंसान के लाइफ में कोई और इंसान आया होगा, uh, और ये इंसान चाहते थे कि you know, uh, उनको एक ट्राई दें या उनके साथ देखें रिलेशनशिप कैसा जाता है, और शायद उन्होंने आपके साथ रिलेशनशिप तोड़ा। व्हील का यहाँ पे कार्ड है, indecisiveness, allowing your life to ramble on. तो I think ये जो जिनके बारे में हम पूछे ना, ये इंसान ऐसा है जिनका इन एंड आउट एनर्जी होगी।
थोड़ा सा फ्लर्ट टाइप के इंसान मुझे दिखते हैं जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं। Again energies can be exchange here, लेकिन ये इंसान जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं वो शायद मुझे लगता है कि थोड़े से फ्लर्ट हैं या you know मल्टीपल पार्टनर्स होंगे, किसी को कमिटमेंट नहीं देना चाहते, सबके साथ एंजॉय करना चाहते हैं, लेकिन अगर आपने कमिटमेंट की बात की है तो वो कमिटमेंट नहीं दे के शायद इसीलिए उन्होंने आपका ब्रेकअप कर दिया। ऑलरेडी शादीशुदा होंगे लेकिन आपके साथ भी रिलेशनशिप में रहना चाहते हैं, शादी को भी तोड़ना नहीं चाहते हैं। ऐसी कुछ मुझे जो है यू नो प्लेयर टाइप की एनर्जी दिख रही है। आगे देखते हैं रिलेशनशिप रीडिंग में क्या होता है। ऑल राइट, जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं राइट नाउ उनकी लाइफ में क्या चल रहा है। Let's very quickly find out what is happening in this person's life right now. ये स्मोक अभी भी आ रहा है, उसको बंद करती हूँ। Give me a second please. All right, what is happening in your person's life right now? What do we need to know about what is happening in your person's life right now? Wealthy man, adjudication जो है तीनों रीडिंग्स में आया है, चाइल्ड है यहाँ पे, मेन मैन है एंड मैच्योर वुमेन है। डेफिनेटली थर्ड पार्टी सिचुएशन है। uh, या तो जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं वो आपके हस्बैंड या वाइफ हो सकते हैं, आपके इकट्ठा बच्चे हो सकते हैं। ये इंसान जो है आपको छोड़ के किसी और के पास चले गया है और उसके कारण जो आप लोगों में ब्रेकअप हुआ है। पेरेंट्स जो है इस इसमें इन्वॉल्व हो गए हैं, या तो आप के पास पैसे का ज़ोर ज़्यादा है या उनके पास पैसे का ज़ोर ज़्यादा है, या ये इंसान जो है किसी और के पास चले गए हैं जिनका पैसा देख के ये इंसान जो है उनके साथ इन्वॉल्व हुए हैं, या ये ऐसा इंसान है जिनको आपने पैसे की काफ़ी मदद की है, इन्होंने आपका पैसे के लिए इस्तेमाल किया है, लेकिन डेफिनेटली जो है बच्चे यहाँ पे इन्वॉल्व हैं, मैच्योर वुमन यहाँ पे इन्वॉल्व है, या तो मदर का इशू हो सकता है, मदर इन लॉ का इशू हो सकता है। इनके जो पेरेंट्स हैं या इन लॉज हैं वो काफ़ी पैसे वाले हैं और कुछ ना कुछ रिलेशनशिप को मैनिपुलेट कर रहे हैं एंड कोर्ट कचहरी तक बात चल गई है, लीगल बातें चल रही हैं, लीगली कुछ ऐसे इश्यूज़ हैं आपके रिलेशनशिप में, आपके आप जिनके बारे में पूछ रहे हैं और आगे उनके जिनके साथ संबंध है, कुछ लीगल इश्यूज़ हैं जिनके कारण ये नो कांटेक्ट हुआ है। All right, very interesting. All three cards में जो है पाइल्स में यही आज आया है। Please pick up, please see other piles also, शायद उनमें से आपको कोई मैसेजेस मिल सकता है। Get let me know more about pile number three relationship. All right.
जैसे मैंने कहा था फ्लर्ट है यहाँ पे। आई थिंक जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं काफ़ी फ्लर्ट करते हैं इंसान, एक रिलेशनशिप में टिक के नहीं रहते हैं। अनरिक्वाइटेड लव है यहाँ पे। शायद ये इंसान जो है उन्होंने आपको टेकन फॉर ग्रांटेड किया है, किसी और के साथ रिलेशनशिप में चले गए हैं और आपको उन्होंने छोड़ दिया है। There is not enough attraction और chemistry to keep the relationship going. शायद ये इंसान फिजिकली किसी और की तरफ चले गए हैं, किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो गए हैं और उसके कारण रिलेशनशिप टूटा है। फाइनेंस एंड करियर है यहाँ पे, financial issues are a factor in your life and religious factors भी यहाँ पे दिख रहे हैं। तो आई थिंक, uh, डेफिनेटली जो है थर्ड पार्टी है यहाँ पे। Third party like I said कुछ भी हो सकता है, लेकिन जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं ये इंसान जो है इनके इरादे मुझे काफ़ी नेक नहीं लग रहे हैं। प्लेयर एनर्जी जो है वो मुझे दिख रही है। दिल इन्होंने आपका डेफिनेटली you know तोड़ा है, अ, और जो इनके अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिस्ट जैसे है, अपॉर्चुनिटी आह वाई बोलना मुश्किल हो रहा है, ऐसे इंसान है जो अपॉर्चुनिस्ट हैं, जहाँ पे अ, इनको ज़्यादा फ़ायदा है वहाँ पे ये इंसान जो है उठ के चले गए हैं। Anyway let's see right now कि ये आपके बारे में क्या सोचते हैं, अ, आपके बारे में क्या सोचते हैं, ये रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचते हैं और इनके आपके लिए इरादे क्या हैं। What does he think about you, what does he think about the relationship and आपके लिए इरादे क्या हैं। ऑल राइट, uh, ये इंसान जो है ना, ये इनको पता है कि इन्होंने आपके साथ गलती की है। अब बहुत दुख हो रहा है इनको, इनको रियलाइज़ हुआ है कि इन्होंने आपके साथ बुरा किया है। शायद आप हैं जिन्होंने ये रिलेशनशिप को ब्रेकअप किया है, आपने ये इंसान को बोला है कि you know, अ, मुझे ये रिलेशनशिप में नहीं रहना है। आप ये इंसान से प्यार ज़रूर करते हैं, लेकिन आप जो हैं, अ, यू आर अवेयर कि ये इंसान जो है फ्लर्ट है या you know जो भी है, और उसके कारण जो है आपने रिलेशनशिप तोड़ा था। ये इंसान जो है गिल्टी फील करते हैं कि इन्होंने जो है आपको बुरी तरह ट्रीट किया था। अम, आपने जो है बहुत प्रैक्टिकल डिसीजन लिया और आपने ये रिलेशनशिप ब्रेक किया, तो इनको यही लग रहा है कि आप जो है काफ़ी, अ, यू नो मेंटली स्ट्रांग है और आपने जो है ये रिलेशनशिप को ब्रेक कर दिया है। इसी, इसके कारण आई थिंक इनको काफ़ी हर्ट भी फील हुआ है, इनका ईगो जो है वो टूटा है कि, अ, मे बी गुड लुकिंग है, अ, बहुत अट्रैक्टिव हैं, बहुत करिश्मेटिक हैं, और तो भी आपने जो है ये रिलेशनशिप को तोड़ा है, इसके लिए जो है इनको हर्ट भी फील हुआ है।
आ, आपके लिए कंफ्यूज्ड हैं ये। आई थिंक you know आप लोगों की जो फिज़िकल केमिस्ट्री थी या जो आप लोगों का जो सेक्सुअल रिलेशनशिप था वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग था और आई थिंक uh, उसके कारण जो है आपको मिस करते हैं, कंफ्यूज्ड हैं ये इंसान, इनको समझ नहीं आ रहा है कि आपकी तरफ जाना है या नहीं जाना है। चाहते तो हैं आपकी तरफ आए लेकिन बहुत कंफ्यूज्ड हैं, नहीं समझ में आ रहा क्या करना है। ओनली बिकॉज आई थिंक आपने जो है उनको बहुत क्लियर कट बता दिया है कि आप जो है आपके सब ये जो आप हरकतें करते हैं ये सब हरकतें बंद करें और फिर मेरी तरफ आए, इसीलिए वो कंफ्यूज्ड हैं। इरादे क्या हैं आपकी तरफ? पैशनेट बिगनिंग चाहते हैं आपकी तरफ। आ, आपने आई थिंक इनको खुशी काफ़ी दी है। आ, आप या आपके पार्टनर लियो हो सकते हैं, आप या आपके डबल लियो का कार्ड है यहाँ पे, तो आई थिंक आप या आपके पार्टनर में फायर साइन या लियो काफ़ी स्ट्रांग है। कैप्रिकॉन भी हो सकते हैं, पाइसिस भी हो सकते हैं और स्कॉर्पियो भी हो सकते हैं। इरादे तो यही है कि you know आपकी तरफ आए, आपके साथ इंजॉय करें, आ, लेकिन आई थिंक हिम्मत ये इंसान में नहीं है आपकी तरफ आने के लिए। आ, ऐसे इंसान हैं जो कमिटमेंट नहीं देना चाहते, जैसा चल रहा है वैसा सब you know ऐसे इंसान है जो चाहते हैं कि जैसे चीज़ें चल रही हैं चलने दो, आप जो है उनसे कुछ पूछे ना, आप उनसे कुछ एक्सपेक्ट ना करें, आपके साथ इंजॉय करना चाहते हैं। एंड इरादे उनके यही है कि आपकी तरफ आए, आपको सॉरी बोले, you know चाहते हैं कि आप भी जो है रिस्क लें ये रिलेशनशिप के लिए। अगर ये इंसान ऑलरेडी मैरिड है तो you know इनकी एक्सपेक्टेशन यही है कि ऑलरेडी ये शादीशुदा है तो भी आपके साथ रिलेशनशिप कंटिन्यू करें। अगर आप इनके साथ मैरिड है तो चाहते हैं कि आप इनके you know गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड को एक्सेप्ट करें। तो ऐसी थोड़ी सी इनकी एनर्जी है जहाँ पे ये इंसान को सब कुछ चाहिए है, जो आई थिंक आपने बहुत क्लियरली इनको कह दिया है कि आपको ऐसा नहीं करना है। All right, very quickly let's see ये रिलेशनशिप में ब्लॉकेजेस क्या है। What are the blockages in the relationship? Because I think एक इंसान ने बहुत क्लियरली दूसरे इंसान से ब्रेकअप किया है, बहुत क्लियरली उनको मैसेज दिया है कि ये रिलेशनशिप आप नहीं रखना चाहते जब तक सिचुएशन में कुछ बदलाव आए। What are the blockages in the relationship? Throat chakra, communication का ब्लॉक है, ग्राउंडिंग का ब्लॉक है, money and desire. All right, communication में प्रॉब्लम है। ये इंसान शायद झूठ बोलता है, सच्चाई नहीं करता है, अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं करता है। थ्रोट चक्रा जो है उसको हील करना चाहिए। ये इंसान जो है सबको चाहता है, चाहता है कि आप भी रहो, कोई दूसरा भी रहे, आ, कुछ चेंज ना हो। और आई थिंक ये जो कम्युनिकेशन है, अपनी सच्चाई जो है ये इंसान नहीं बता पाता, which is a big block. Grounding की ज़रूरत है यहाँ पे, स्टेबिलिटी की ज़रूरत है, प्रैक्टिकल अप्रोच की ज़रूरत है। ये इंसान जो है कंफ्यूज रहता है, You know I feel alcohol, substance abuse, drugs भी करते होंगे ये, अपनी ही दुनिया में रहते हैं। सोसाइटी क्या है, आपकी सच्चाई क्या है, आपके एक्सपेक्टेशंस क्या है, इनसे इनको कुछ लेना देना नहीं है। सेल्फिश टाइप के इंसान है, ग्राउंडिंग बिल्कुल भी नहीं है, बस हवा हवा में बात करते हैं, सब कुछ चलता है, एटीट्यूड है इनका जो गलत है and which is a major block. पैसे को लेके ज़रूर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, जैसे मैंने बोला था, या तो ये डिवोर्स के थ्रू जा रहे हैं, जॉब इनकी छूट गई है, या तो आपसे पैसे लिए हैं, किसी और से पैसे लिए हैं। Money is a big block in this relationship. And desire, ये इंसान जो है अपने डिज़ायर्स को कंट्रोल नहीं कर पाता, आपके साथ होके भी किसी और के साथ ये इन्वॉल्व होते हैं। फिजिकली आई थिंक सेक्सुअली खुद को कंट्रोल नहीं कर पाते, which is a very big block in your relationship. All right, what is the future outcome of this relationship? अगले एक महीने में ये रिलेशनशिप में क्या होगा, कांटेक्ट होगा या नहीं होगा? What is the outcome of this relationship? Too many cards. All right, I am sorry to say, लेकिन ये इंसान जो है फ्यूचर आपका रिलेशनशिप का आई थिंक नो कांटेक्ट होगा। ये इंसान आपको मैसेज करने की कोशिश करेगा, ये इंसान जो है फिर से you know कोशिश करेगा कि आ, कोशिश करता हूँ, मैसेज करता हूँ या करती हूँ, जैसे चल रहा है वैसे ही ये मुझे वापस अपनाएगी या नहीं। ये इनकी ये एनर्जी ये इंसान की है, इमेच्योर एनर्जी है, trying to test the water कि you know जैसा चल रहा है वैसा ही मैं इनको कांटेक्ट करूँगा, मैं कुछ चेंज नहीं करूँगा, शायद ये अगला इंसान मुझे मिस करेगा और मुझे वैसे के वैसे एक्सेप्ट करेगा। लेकिन जो है टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, रिलेशनशिप में काफ़ी बर्डन होगा, काफ़ी झुकाव होगा, यू नो हेल्दी रिलेशनशिप नहीं है, टॉक्सिक एनर्जी यहाँ पे मुझे दिख रही है। तो पाइल नंबर थ्री, आपको सोचना है कि आप ऐसे इंसान से अगर आप अट्रैक्टेड हैं और आप ऐसे इंसान को वापस लेना चाहते हैं तो एडवाइस मेरा यही है कि आप वेट करें जब तक ये इंसान जो है अपनी हरकतों को चेंज करें और आपको जो है hundred percent time as a partner, time, energy सब कुछ जो है अगर हंड्रेड परसेंट आपको दे सकता है, यहाँ वहाँ और रिलेशनशिप्स में नहीं रहते हैं, तब तक आई थिंक आपको इनका वेट करना चाहिए। नहीं तो ये साइकिल आपका कंटिन्यू होगा, ये इंसान आपके लाइफ में आएगा, फिर आपका दिल तोड़ेगा और फिर you know no contact होगा। I am sorry to say but energies जो है uh, बहुत ये इंसान की जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं पॉजिटिव नहीं है। एंड uh, After all the decision is yours, but uh, जिस ढंग से you know आपका दिल टूटता है, आपको बुरा लगता है, I feel it is better कि uh, ये इंसान को आप टाइम दें। अगर ये इंसान सुधर के आपकी तरफ आ सकता है तो very good, otherwise I think you should move on. What is the advice for pile number three? जिन्होंने ये क्वेश्चन पूछा है उनके लिए एडवाइस क्या है? New beginnings, going forward, truth and focus. All right, आपको खुद पे फोकस करना है, सच्चाई को आपने भूलना नहीं है। जो भी ये इंसान आपको बोले, आपको जो है सच्चाई पे, सच्चाई you know you have to focus on the truth. सच्चाई को आप भूलें ना। जो आप रिलेशनशिप में चाहते हैं, आप एडमेंट रहें कि अगर मुझे ये रिलेशनशिप में मिलेगा, ऐसा मिलेगा तो ही जो है मैं आपके साथ रिलेशनशिप में रहूँगी। गोइंग फॉरवर्ड का कार्ड है एंड न्यू बिगिनिंग्स का कार्ड है, तो आई थिंक एडवाइस आपको यही है कि आपको जो है ये इंसान को भूल के आगे जाने की uh, जाना चाहिए। तो प्लीज़ मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगी, या तो आप you know आपकी सिचुएशन के बारे में और थोड़ा सा जानकारी पाएँ, पर्सनल रीडिंग ले, try and understand your relationship better. लेकिन आई थिंक एनर्जी जो हेल्दी आपके लिए यही होगा कि आप जो है मूव फॉरवर्ड करें और एक नई शुरुआत लाइफ में ज़रूर लें। All right, very quickly, last but not the least, just let's ask the pendulum कि ये आप नो contact में हैं, will it be in your highest good? अगर आप जो हैं ये इंसान को contact करेंगे तो आपके रिलेशनशिप के लिए अच्छा होगा या नहीं? Should pile number three contact pile number three person, will it be in the highest good? क्या आपको खुद होके इनको contact करना चाहिए या नहीं? पाइल नंबर थ्री। पेंडुलम जो है, ओई सॉरी, आपको आई थिंक दिखा नहीं। Let's see again for pile number three, should pile number three contact their person? क्या आपको आपके इंसान को contact करना चाहिए या नहीं? पेंडुलम जो है राउंड मूव हो रहा है, इसका यही मतलब है नो। आप वेट करें, आपको ये इंसान को contact नहीं करना है। अगर ये सुधर के आपकी तरफ आता है तो अच्छा है, वरना please try and move on and you know, I hope and pray that someone new comes into your life. As always, thank you for watching. Please do keep your energies and vibrations high. What you focus on is what you get, and I will see you in your next reading. Thank you so much.